हलो मेरे दोस्तों वेलकम तो दे आर्ट ओफ वेल्थ विल्डिंग मैं हूं भाविन सर्टिफाइड फाइनाशल प्लानर आरव और कभी इन दोनों की एज है 30 यर्ज और ये दोनों ही सौफ़वेर एंजिनियर्ज है और दोनों पूने की एक बड़ी मल्टी नैशनल कंपनी मे काम करते गए आरव ने जिस दिन इंटर्व्यू क्लियर किया उसी दिन डिसाइड कर लिया कि यही उसका ड्रीम जॉब है और वो इसी कंपनी से रिटायर्मेंट लेगा क्योंकि इस कंपनी में सैलरी तो ठीक था ग्रो होती ही है लेकिन जॉब हमेशा सिक्यूर होता है लेकि कभीर ने डिसाइड किया कि वो कमफर्ट जोन में नहीं आएगा और जॉब सेक्यूरिटी नाम की कोई चीज नहीं होती वो अपनी स्किल्स को अपग्रेड करते रहेगा और राइट ऑपोर्चिनिटी मिलने पर अपना जॉब चेंज करते रहेगा चलिए तो अब समझते है इन दो स्क्रीन शॉट्स को इस स्क्रीन शॉट्स में हमने ये अज्यूम करा है कि आरफ की इंकम हर बरस 8% से ग्रो होगी और एवरी फॉर्थ एर उसकी इंकम 12% से ग्रो होगी क्योंकि उसकी designation भी change होगी which means कि जब उसकी age 33 years होगी तब उसकी income 12% से increase होगी और 50 years की age से आरफ की income stable हो जाएगी और 8% से ही होगी उसकी age 55 years के होने तक फिलहाल आरफ की salary 1 lakh rupees है लेकिन अगर हम 7 percentage inflation assume करते है तो एक परस बाद 1 lakh rupees का purchasing power 93,000 rupees के बराबर रहेगा महंगाई बढ़ने के कारण जब आरफ 31 years का होगा तब उसकी income 1 lakh rupees से बढ़कर 1 lakh 8,000 rupees होगी अब यहाँ उसकी income 8% से यानी 8,000 rupees से बढ़ गई लेकिन 7 percentage से महंगाई भी तो बढ़ी which means कि 2 सालों बाद इस 1 lakh 8,000 rupees का purchasing power महंगाई बढ़ने के कारण 93,400 rupees जितना होगा so इस screenshot के अनुसार जब आरफ 55 years का होगा तब उसकी monthly salary 8 lakh 21,000 rupees होगी अब यह amount आज 2023 में हमें बहुत जादा गल लग रहा है लेकिन यह हम बात कर रहे है आज से 26 years बात की यानि 2049 की अब अगर आप इस 8 lakh 21,000 rupees की salary का inflation adjusted value देखोगे तो यह आज का सिर्फ 1 lakh 24,000 rupees जितना ही बनता है यानि आरफ की salary 2023 में 1 lakh rupees है और अगर आरफ job security के चक्कर में अपना job change नहीं करता और अपने comfort zone में ही रहता है तो उसकी salary 2049 में inflation exist करने के बाद भी 1 lakh 24,000 rupees ही रहेगी which means की आरफ का job तो secure है लेकिन वो अपनी life style upgrade नहीं कर पाएगा महंगाई बढ़ने के कारण चलिए तो अब हम समझते है की कबीर जो अपनी income को बढ़ाने पर focus करता है और हर 4 सालों में job change करता है उसका क्या होगा अब इस screenshot में हमने assume करा है की कबीर की salary 8% से grow होगी और inflation 7% है लेकिन 4 सालों में कबीर अपना job change करेगा और उसकी income 30% से grow होगी लेकिन 50 years की age से लेकर 55 तक की age तक उसकी income flat 8% से ही grow होगी तो यहां आप observe करोगे की कबीर की income 2023 में 1 lakh रुपीज है लेकिन 26 years बाद यानि 2049 में उसकी income 17,30,000 रुपीज है जो आज हमें 2023 में बहुत जादा amount लग रही है लेकिन अगर हम इसे inflation के साथ adjust कर दे तो इन पैसों की purchasing power आज के 2,62,000 रुपीज जितनी ही होगी लेकिन आरव के मुकाबले कभीर अपनी lifestyle समय के साथ upgrade भी कर पाएगा I am sure कि कहीं सारे लोग comment करेंगे कि 17,00,000 रुपीज पर मन्त किसी की salary कैसे हो सकती है तो अगर मैं आप से ये कहूं कि 2023 में अगर किसी की income 1,00,000 है और उसकी income 26 years पहले यानि 1997 में 11,500 रुपीज थी तो क्या आप यकीन करोगे लेकिन 1997 में अगर किसी ने कहा होता कि 11,500 रुपीज कमाने वाले की income 2023 में 1,00,000 होगी तो तब कोई ये यकीन ही नहीं कर पाता क्योंकि 1,00,000 रुपीज का purchasing power 1997 में काफी जादा का था अब I am sure कि कही सारे लोग ये भी कहेंगे कि हर साल income 8% से थोड़ी बढ़ती है हाँ मैं भी इस बात से agree करूँगा कि हर साल 8% से income नहीं बढ़ती और एक दो बरस नहीं बढ़ी तो it's acceptable लेकिन अगर पिछले 4-5 सालों से नहीं बढ़ी तो एक बात समझ लीजिए कि inflation यानि महेंगाई को ये नहीं पता कि आपकी income बढ़ी है या नहीं आपका internet बिल, rent, दूद का दाम, maintenance, बच्चों की school fee, electricity bill, grocery, laundry का बिल, इतियादी का cost तो बढ़ने ही वाला है चलिए तो अब कुछ और detailed calculation की मदद से समझते है कि कैसे आरव job security के चकर में कबीर के comparison में wealth creation भी नहीं कर पाएगा और इन्हें समझे उससे पहले आप इस channel को support करना चाहते हैं तो इस video को like जरूर कीजिए और नहीं अच्छा लगा तो dislike कर दीजिए और अगर आप अपना personal financial plan बनवा कर ये समझना चाहते है कि कैसे आप अपने personal financial goals जैसे inflation, existed, retirement, गर खरीदना, गार खरीदनी, vacations, बच्चों की higher education जैसे goals अचीव कर सकते हैं तो whatsapp कीजिए इस number पर अब इस screenshot के अनुसार हमने ये assume करा है कि आरफ हर महीने अपनी income का 25% invest करेगा और जैसे जैसे उसकी income बढ़ेगी तो वो उसकी investment amount को भी proportionately बढ़ाता जाएगा जैसे first year में 25,000 rupees हर महीने फिर 25% of 1,08,000 rupees यानी 27,000 rupees हर महीने and so on तो 12% return assumption के हिसाब से 55 years के होने पर यानी 26 years बाद उसके पास होंगे 4,35,000,000 rupees लेकिन 7% inflation के हिसाब से 2049 में मिलने वाले इन पैसों की कीमत आज के यानी 2023 के 66,000,000 rupees जितनी ही होगी so अब समझते हैं कि कबीर कितने amount की wealth create कर पाएगा let us look at this screenshot अब कबीर भी अपनी income का 25% invest करेगा और अपनी income बढ़ने के साथ साथ उस investment को proportionately बढ़ाता जाएगा और 26 years बाद 12% return assumption के हिसाब से कबीर के पास होंगे 8,31,000,000 rupees 2049 में जो 7% inflation के हिसाब से आज के यानी 2023 के 1,26,000,000 rupees के बराबर है usually न हमें ये numbers कोई दिखाता ही नहीं है और कोई भी हमें ये नहीं समझाता की समय से job change करके या अपनी skills को better बना कर income को नहीं बढ़ाया तो long term में हम काफी पीछे छूट सकते हैं और इसी लिए शायद आज हम 26 years बाद की 8,00,000 या 17,00,000 rupees पर मन्त की salary imagine नहीं कर पाते मेरे पिता जी की salary 1983 में यानि आज से 40 years पहले 9,000 rupees थी जो 8% increase के हिसाब से आज के 2,00,000 के बराबर बनती है लेकिन आज 2023 में हमें लगता है कि कोई 9,000 rupees में घर कैसे चलाता होगा तो तब दूद का दाम 3,500 रुपे था मेरे पिता जी के एक friend है जिन्होंने 40 बरस एक ही company में काम किया और उसी company से retirement भी ली लेकिन आज ऐसा सोचना हमारे financial future के लिए काफी dangerous हो सकता है inflation दिखता नहीं है लेकिन असलियत में होता है और जो बड़े-बड़े numbers हमने आज discuss किये वो future की reality है और अभी भी अगर आप इन्हें seriously नहीं ले रहे तो I can't say much आपके पास आपका financial plan होना जरूरी है तबी ही आप अपने पैसो को सही से save और invest करके wealth creation कर पाओगे WhatsApp कीजिए इस number पर अपना personal financial plan बनवाने के लिए आईए देखते है inflation की reality को एक बहुत ही interesting image से यह bill है 20th December 1985 का जहां शाही पनीर का दाम है only 8 rupees और hotel का total bill है 26 rupees only अगर कोई employee दो साल से जादा एक ही company में काम करता है तो chances है कि वो अपने same skills वाले colleagues से 50% कम की income earn करेगा और यह मैं नहीं Forbes का एक article कहता है इस screenshot की अनुसार 18 months is the new long term at workplace जादा समय तक एक ही job पर रहना आपको financially hurt कर सकता है जो हमने अभी समझा एक research के अनुसार अगर कोई एक ही company में 5 सालों से जादा काम करता है और उसका promotion नहीं हुआ तो उसे non recruitable माना जाता है let me share one personal story मैं जिस bank में 2009 में job करता था मेरा एक colleague आज भी उसी bank में नौकरी कर रहा है वो भी बिना promotion के आपको पता है उसका job change ना करने का क्या reason है उसका home loan चल रहा है और पिछली बार जब हम मिले थे तो I was surprised to know कि उसकी income सिर्फ 3% से grow हुई है हर साल पिछले 14 years में so one of the reasons की लोग job change करना prefer नहीं करते है having a debt on their head उन्हें डर लगता है कि अगर नया job secured नहीं हुआ तो या company का work culture अच्छा नहीं हुआ तो so home loan ले तो लिया है मेरे ex colleague ने लेकिन इस home loan ने indirectly उसके career पर काफी बुरा impact गया है so I hope कि आज इस वीडियो से कुछ सीखने जरूर मिला और ऐसा है तो इस वीडियो को like कीजिए वरना dislike कर लीजिए आप यहां नए हैं और हमारी channel पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो subscribe जरूर कीजिए आप हमारी website theartofwealthbuilding.com पर भी visit कर सकते हैं आप हमें instagram पर the art of wealth building सर्च करके भी follow कर सकते हैं और अगर आपने यह वीडियो end तक देखा है तो आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धनियवाद